Delhi NCR में बहने वाली यमुना में पानी हरियाणा के हथनीकुंड बैराज से छोड़ा जाता है, मगर वो पानी जितना साफ वहां होता है, दिल्ली आते आते उसकी स्थिति बेहद खराब हो जाती है। इसी की पड़ताल करने एबीपी न्यूज संवाददाता दिव्यांकर तिवारी बागपत पहुंचे।
साफ सफाई में सबसे अहम भूमिका STP की होती है। STP यानी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, जो राज्य सरकारों की ओर से बनाए जाते हैं। राज्य सरकारों की ओर से बनाए गए STP plant क्या सही से काम कर रहे हैं या फिर वो भी सरकारों की तरह कागजों में ही सिर्फ सही चल रहे हैं। और हम फिलहाल मौजूद हैं यूपी के बागपत जिले में और यहां से होते हुए यमुना हरियाणा के सोनीपत जिले से होकर दिल्ली में।
STP plant यानी सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट शहरी ड्रेनेज सिस्टम से जुड़ा होता है, जिसका काम घर से निकलने वाले गंदे पानी को साफ करना होता है। एबीपी न्यूज की पड़ताल का पहला पड़ाव यूपी का बागपत जिला था।
यूपी के बागपत जिले में मौजूद 14 MLD sewage treatment plant का जो ट्रीटेड वाटर है उसकी झलक क्या है वो आप यहाँ पर देख पाएंगे। किस तरह से STP के बाद जो पानी निकल रहा है उसका रंग आप देखिए और इस रंग के साथ साथ पानी निकलने के साथ जो झाग वाली स्थिति यहाँ पर बन रही है, ये आपको दिल्ली में कालिंदी कुंज में मौजूद यमुना नदी की स्थिति बयां करती हुई नजर आएगी। जिस हिसाब से तस्वीरें वहां पर निकल कर आती हैं, कुछ उसी तरह की तस्वीर यहाँ भी है। पानी का रंग कैसा है इसकी पड़ताल हम आपको दिखाते हैं, किस रंग में ट्रीटेड वाटर जो है वो निकल रहा है STP का, ये आप देखिए। और इससे साफ तौर पर कई सारे बड़े सवाल खड़े होते हैं।
कुछ इसी तरह की स्थिति कालिंदी कुंज में यमुना की नजर आती है। कांच के ग्लास में पानी का कलर कैसा नजर आ रहा है, खुद देखिए। यूपी के बागपत के बाद एबीपी न्यूज संवाददाता दिव्यांकर हरियाणा के सोनीपत की ओर बढ़े।
सोनीपत के 30 MLD STP plant में वाटर ट्रीट होने के बाद पानी किस तरह से यहाँ पर निकल रहा है जो, और ये पानी आपको बता दें यहाँ पर जो झाग वाली स्थितियां हैं ये इस वजह से हो रही हैं क्योंकि पानी के अंदर फॉस्फेट की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है और जिसके बाद झाग वाली स्थिति जो है बन गई है। ये पानी यहाँ से निकल रहा है और यहाँ से होते हुए ये नहर के रास्ते आगे नरेला, जो हम जहाँ पर दिल्ली सरकार का STP बना हुआ है, वहाँ तक जाता है और वहाँ से जो पानी ट्रीट होने के बाद यमुना में जाता है। तो जिस तरह से यहाँ की जो तस्वीरें निकल कर आ रही हैं, ये पानी बागपत वाली जो STP है उससे थोड़ा बेहतर नज़र आ रहा है और इस वजह से नज़र आ रहा है क्योंकि इसका रंग आपको हम दिखा दें, कि ये रंग बागपत वाली STP से थोड़ा बेहतर है चूँकि, लेकिन यहाँ पर जो फॉस्फेट की मात्रा है इस पानी में वो काफ़ी ज़्यादा है, पानी जहरीला है और ये चाहे वो खेत हो या फिर इंसान हो, इंसान अगर इससे नहाएंगे तो उन्हें बीमारियां हो सकती हैं, नुकसान हो सकता है, खेत को ये पानी बंजर बना सकता है और जिसके चलते ये पानी किसी काम लायक नहीं बचता है।
एबीपी न्यूज जब सोनीपत के ही दूसरे STP plant पर पहुंचा तो वहां STP plant काम ही नहीं कर रहा था। आसपास के लोगों की माने तो ये STP plant पानी ट्रीट किए बगैर ही उसे नहर में छोड़ देता है। खेतों में काम करने वाले किसानों का कहना था कि जब STP चलता है तो गंदा पानी छोड़ता है। हरियाणा के बाद दिल्ली के STP की पड़ताल बाकी थी। हकीकत जानने के लिए संवाददाता दिव्यांकर ने नरेला STP को चुना।
अभी फिलहाल हमारी मौजूदगी दिल्ली सरकार के अंतर्गत आने वाले सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट नरेला में है और यहाँ पर जो पानी ट्रीट होने के बाद आता है उसकी आप एक झलक देख लीजिए। ये जो पानी है ट्रीट होने के बाद काफ़ी ज़्यादा साफ जो है वो आपको यहाँ पर नज़र आएगा और सबसे क्लीन पानी अब तक जितने भी STP पर हमने पड़ताल की है उसकी झलक आपको इस पानी में नजर आएगी। लेकिन ये पानी ट्रीट तो हो रहा है, जा कहाँ रहा है उसकी हम आपको एक झलक दिखाते हैं, एक बानगी दिखाते हैं किस तरह से ये पानी यहाँ से होते हुए मेरे ठीक बाईं ओर आप यहाँ पर देख पाएंगे ये जो नाला बहता हुआ नजर आएगा और इसी नाले में ये जो पूरा ट्रीट होने के बाद जो पानी है वो आपको यहाँ पर गिरता हुआ नजर आएगा। और जब पानी गिर रहा है तो इसमें से झाग भी निकल रहा है, यानी कहीं ना कहीं जो फॉस्फेट की मात्रा है इस पानी में वो है और जिसके चलते झाग वाली जो स्थिति है वो यहाँ पर हो रही है।
दिल्ली के कोरोनेशन पार्क वाला STP plant अच्छा काम करता मिला। कई स्तर पर पानी साफ कर ये लोगों तक पहुंचाने में जुटा है। ये एक अच्छा उदाहरण है जो पानी को कई स्तर पर साफ कर लोगों तक पहुंचाने का काम कर रहा है। लेकिन दिल्ली से सटे गाजियाबाद के हिंडन का पानी गंदा और मटमैला है।
करीब 3 घंटे की छानबीन के बाद अर्थला का 5.41 MLD का STP plant हमें नहीं मिला। आसपास के लोगों से हमने जब बात की तो उनका कहना है कि ऐसा कोई प्लांट जो है वो चलता ही नहीं है। हालांकि यहाँ पर जहाँ पर हमारी मौजूदगी है, मेरे ठीक पीछे जो तस्वीरें आप देख पाएंगे किस तरह से जो नाले का पानी है वो आपको बगल में झील की ओर जाता हुआ नजर आएगा। और ये जो झील है अर्थला लेक इसे कहा जाता है, संरक्षित झील है। यहाँ पर पर्यटक आते हैं।
इसमें गिरता नाला आगे जाकर हिंडन नदी में मिल जाता है और ये पानी यमुना तक पहुंच जाता है।
साहिबी नदी का पानी बहुत गंदा है, लेकिन यमुना का पानी उसके मुकाबले साफ दिख रहा है। इस संगम पर दोनों नदियों के पानी को दूर से भी पहचाना जा सकता है।
अगर सरकारों को पता होता तो साहिबी नदी का ये हाल नहीं होता। और ये बड़ा सवाल उठा रहा है कि इस नदी के ऊपर बने जो भी STP plant हैं वो कैसे काम कर रहे हैं, क्योंकि अगर वो काम कर रहे होते तो इस नदी का ये रंग नहीं होता और लोग इसे सिर्फ नाले के रूप में नहीं जानते। अब आपको दूसरा हाल दिखाते हैं यमुना नदी का। यमुना नदी का रंग कैसा है और दोनों नदियों का जब मिलन होता है तब आखिरकार रंग कैसा हो जाता है। तो ये यमुना नदी है, सिग्नेचर ब्रिज के ठीक नीचे की यमुना नदी का रंग कैसा है ये आपको यहाँ पर तस्वीरों में नजर आ रहा होगा।
यानी तीनों राज्यों के STP plants भी कहीं ना कहीं यमुना को दूषित करने के जिम्मेदार हैं।
तीनों राज्यों में अलग अलग STP plant की पड़ताल से एक चीज तो साफ है, सरकारें जितना अच्छा काम कागजों में दिखा रही हैं वैसा कुछ जमीन पर होता नहीं दिखा। अब देखना यह है सरकारें अपने बचाव में कौन सा शब्द इस्तेमाल करती हैं, चूक हुई या चूक गई। कैमरा पर्सन भूपेंद्र रावत के साथ Divyankar Tiwari, ABP news, Delhi.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.